हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Pharmacist Nirmal में। दोस्तों, इस वीडियो में amicet tablet के बारे में सारी जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, amicet tablet को लीफोर्ड हेल्थ केयर बनाती है। दोस्तों, amicet tablet anti histaminic, anti allergic दवा है। दोस्तों, amicet tablet के इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो amicet tablet में लिवोसेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड पाँच मिलीग्राम होता है, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड सिक्सटी मिलीग्राम होता है। Levocetirizine hydrochloride chloride anti allergic anti histaminic होता है। एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड कफ की समस्या से आराम दिलाने का काम करता है। दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने और समझने को मिलेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको दवाओं की सही जानकारी प्राप्त हो सके। दोस्तों, amicet tablet का उपयोग खांसी आने पर, छींक आने पर, नाक बहने पर, आंखों से पानी आने पर इस टैबलेट को लिया जाता है। amicet tablet बलगम को ढीला और पतला करने में मदद करती है, जिससे कि कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। दोस्तों, amicet tablet की डोज की बात करें तो 18 साल से ऊपर का कोई भी व्यक्ति सुबह शाम खाना खाने के बाद इस टैबलेट को ले सकता है। 18 साल से कम उम्र वालों को इस टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। दोस्तों, किसी भी दवा को लेने से पहले डॉक्टर या pharmacist की सलाह लेना चाहिए। दोस्तों, amicet tablet के साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो वैसे तो amicet tablet लेने के बाद कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया है, लेकिन अगर amicet tablet लेने के बाद उल्टी होना या दस्त की समस्या हो तो डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए। प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को इस टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। दोस्तों, amicet tablet की एमआरपी की बात करें तो amicet की 10 टैबलेट की एक स्ट्रिप लगभग उनचास रुपये की किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाती है। दोस्तों, ये मैंने डिस्कस किया amicet tablet और उससे जुड़ी जानकारी। I hope video अच्छा लगा होगा। Like, share and subscribe. Thank you.